इस आदुनिक दोर में इंसान किस हद तक विकसित हो गए है ये कोई चिपिवी बात नहीं है इंसान योगो योगो से जिग्या सुरहा है इंसानों ने अपनी जिग्या सासे दूसरी दुनिया पर यानि दूसरे ग्रहों पर भी अपनी पकड जमाई रखी है लेकिन क्या आप कि इस आदुनी क्यूब में भी कुछ इंसानी जिग्यातिया मौजूद है जो इस तकनी की दुनिया को छोड़के जंगलों को ही अपनी दुनिया मानते है आज हम ऐसे ही कुछ इंसानी जिग्यातियों के बारे में जानेंगे लेकिन इससे पहले नए विवर्स इस चैनल को स दक्षिन प्रशान में स्थित पापु अन्यूगिनी के जंगलों में रहने वाले आदिवसी बाकी दुनिया से पूरी तरह से अलग रहते हैं इनकी खोज एक दचमशनरी ने की थी इससे पहले इनके अस्थित्व की दुनिया को कोई खबर नहीं थी इनके रहनसरन की वज़े से इस जंजाती का बाकी जंजातियों से हिंसक जगड़ा होता है ये लोग भूमी ववन अदिकार के लिए खूनी युद्ध करने से भी नहीं कत्राते माना जाता है कि ये लोग कुरूरता से एक दुसरे पर वार करते है और अपने दुश्मनों का सिर काट कर उनका दिमाग खा लेते है इस मस्तिक से पकेट डिश को इन्होंने ओमना सट्स का नाम दिया है सबसे अलग थलग रहने वाली ये जंजाती एमेजान के जंगलों में रहती है ये जंजाती फुनाई नाम के फाउंडेशन द्वारा खोजी गई थी फुनाई फाउंडेशन एमेजान के जंगलों में रहने वाली जंजातियों को ट्रैक करती है इस आदिवासी समों के लिए पेरू सरकार में इनसे जमपरक पर प्रतिबंद लगाया हुआ है क्योंकि इनकी रोक प्रतिकारशमता इतनी अच्छी नहीं है कि वो आम आदमी में मोजुद जेम्स को जहल सके वैसे तो मास्कोपिरो का बिला आसानी से बहारी लोगों पर हमला नहीं करता लेकिन आम लोगों के हत्या के इन पर कई आरोप लगे है ये जन्जाती भी तीर, धनुच और भाले का मुक्या थियार के तोर पर इस्तमाल करती है The Ava Tribe Survival International स्थम्ता के आनुसार उत्तरी ब्राजिल के आवा आदिवासी दुनिया की सबसे लुक्त पराई जन्जाती है इस जन्जाती के कुछ सदस्ति बहारी दुनिया के लोगों से संपर्क कर चुके है लेकिन अभी भी इनके सेक्ड़ों से सदस्ते है जिनका बहारी दुनिया से कोई संपर्क नहीं हुआ है अवा आदिवासी पेशेशे शिकारी और संग्राग रहे है लेकिन ये वन्ने जीवन से भी करीवी रिस्ता रगते है जिसमें ये लोग आनात बंदरों और जानवरों को पालते है और उन्हें अपने परिवार का हिस्सा मानते है यहां तक कि जनजाती की महलाए उन जानवरों को स्थनबान भी कराती है दक्षिन सुडान में सुर्मा जनजाती के लोग रहते है जिनको बाहरी दुनिया से संपर करकना पसंद नहीं है ये लोग अपने ओड़ पर लगे अजीब जियान्ट लोगों की बज़े से पच्ची मी देशों में अच्छी तरह से जाने जाते है इनमें और दूसरे आदिवासियों में और एक अंतर है दरासल ये लोग आदूनिक हत्यारों का उपयोग करते है इनके पास AK-47 जैसे हत्यार होते है इस जन जाती का मुख्य काम जानवरों को चराना है इनमें जिसके जादा जानवर है वो अमीर कहलाता है इनका मानना है कि जिंदा जानवरों का खुन पीने से इनकी ताकत बढ़ती है लिहाजा ये लोग महिने में एक बार जानवरों का खुन पीते है भारत की अधिकर छेत्र में नौर्थ सेंट्रिनल आइलेंड पर आज भी एक 60,000 साल पुराना कभिला रहता है जिसका भारी दुनिया से जरा सा भी संपरक नहीं है इस कभीले के लोग उनके छेत्र में दाखिल होने वाले लोगों को बेहरे मिसे मार देते है सेंट्रिनल आइलेंड सरकार दोरा पतिबंदी थे यहाँ पर आम इंसानों के जाने के लिए बेहन लगा हुआ है इन आदिवासियों को प्राकरतिक आबदावों से निपटने का बहतरी ननुबह है जैसे कि 2004 में आई जुनामी की वज़े से अंडमान द्विफ तबाव गए थे और ये द्विफ भी अंडमान द्विफों की स्रिंखला का हिस्सा है एसे विपरित परिश्थितियों में भी ये लोग बचे रहे तो दोस्तो ये थी कुछ ऐसी जन जातिया जिने बहारी दुनिया से तालूक रखने में कोई दिल्चस्पी नहीं है ये लोग अपनी जगा पर खुश है ऐसे में हमारी भी जिम्मेदारी बनती है कि हम इनके छेतर में घुस्पेट न करें तो आज के वीडियो में बस इतना ही आपको ये जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक करिए और ऐसे ही रोमा चक वर्रास्यमाई वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्क्राइब करके गंटी भी तबा दीजिए तो दोस्तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई